हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ने वाले हैं मल्टीलिंगुअलिज्म, बहुभाषिता। इसमें हम सबसे पहले बताएँगे कि what is multilingualism, इसका मीनिंग बताएँगे। उसके बाद हम उसकी डेफिनेशंस बताएँगे कि अब तक जितने भी राइटर्स हुए हैं उन्होंने मल्टीलिंगुअलिज्म के बारे में क्या-क्या बातें कही हैं। ये डेफिनेशंस हैं मल्टीलिंगुअलिज्म की राइटर्स के अकॉर्डिंग। उसके बाद हम बताएँगे कि Types of multilingualism, कि मल्टीलिंगुअलिज्म यानी कि बहुभाषिता के क्या कौन-कौन से प्रकार हैं, उनको हम कैसे डिवाइड करते हैं। तो पहले उच्च वर्ग की भाषा, फिर आस पड़ोस की भाषा। उसके बाद हम लैंग्वेज के आधार पे मल्टीलिंगुअलिज्म को चार भागों में बांटते हैं: प्राचीन भाषा, मातृभाषा, राष्ट्रभाषा और विदेशी अंतर्राष्ट्रीय भाषा। फिर हम इनको थोड़ा डिफाइन करेंगे कि प्राचीन भाषा वो क्या है, फिर मातृभाषा को, राजभाषा, विदेशी और अंतर्राष्ट्रीय भाषा। उसके बाद हम बताएँगे कि nature of multilingualism, बहुभाषिता की प्रकृति कैसी है। फिर बहुभाषिता की प्रकृति बताने के बाद हम उसको आगे मतलब पहले थोड़ी सी भूमिका बता के उसके पॉइंट्स बनाएँगे, जिसमें फर्स्ट पॉइंट है अनेक भाषाओं का मिश्रण, व्याकरण का अभाव। थर्ड है वर्तमान में प्रचलित भाषा, भाषाओं का संगम, साहित्य का अभाव, भाषा का परिवर्तित स्वरूप, खिचड़ी भाषा, एक भाषा का दूसरी भाषा पर प्रभाव। उसके बाद ये टॉपिक है अलग से, विद्यालयी शिक्षा में भाषाओं का सापेक्षिक महत्व, कि जो स्कूल्स हैं उनमें लैंग्वेजेस का क्या इम्पोर्टेंस है। तो पहले हम इसकी इम्पोर्टेंस के लिए इसकी भूमिका बताएँगे। भूमिका बताने के बाद हम उसकी जो आज़ादी की, भारत की आज़ादी के पहले जो स्कूलों में लैंग्वेज के लिए जो नीतियाँ बनी थी, उन नीतियों के बारे में बताएँगे कि कौन सी नीति ने भाषा के बारे में क्या कहा कि कौन सी भाषा लागू करनी चाहिए, और भारत में आज़ादी के बाद में जो नीतियाँ बनी उन नीतियों ने भाषा के बारे में क्या-क्या फैसले लिए, हम उनके बारे में डिटेल से बताएँगे। वो हम नेक्स्ट भी वीडियो में डिटेल से बताएँगे। अभी के लिए thank you. And अगर आपको मेरी वीडियोज़ अच्छी लगती हैं तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.